एक थोड़ा सा समय बदलना हो रहा है सनी जो आपकी रासी से आठ में चल रहे हैं अब वो आठ में नहीं रहे आठ में सनी फतम हो गए जोड़ा सनी चल रहा था जोड़ा सनी नहीं रहा चार-च्छे मेने के लिए उतर गया है लेकिन सावधानी रखना है फिर भी आपका सनी आपकी रासी से सत्तम पहुंच चुगा है सत्तम सनी करता है पतनी का स्वास्त बिगाड़ता है सुभाव बिगाड़ता है या गोड़ेव भी सात में ओने से गोवी चिंता का रखएं आपका स्वास्त अच्छ रहेगा और खास करके आपके माता भवन भूमी बाहन से सम्मंदित थोड़ा साउधान रखना है इसमें सनिदेओं की दृष्टी आपके लिए हानिका रखो सकती है खास करके आपके लिए छोटे भाई बेहन उनके रखरकाओं के लिए उत्तम समय है नोकली पेशा वालों के लिए उत्तम समय है जो प्राइवेट जॉब कर रहे हैं उनके लिए उत्तम समय है इस प्रकार से आपके मितुन राशी वालों के लिए बताए गया है मंगल देव आपकी राशी से कहां चल रहे हैं? दसमें चल रहे हैं लेकिन भूमी भवबस बाहन को विगाड रहे हैं, भूमी संबंधी कालियों को ये नुक्सान पहुचाँ दा रहे हैं। किससे सावधान रहना है। और सूरी देव आपकी रासी से दूसरे चब रहे हैं। और बुद्ध देव दीती से और आपकी रासी पर जाए तो मिथुन रासी पर सुक्रदेव आ चुके हैं, सुक्रदेव आपकी रासी मिथुन पर लगन में होने से पत्नी का स्वास तो सभाव और संगती अच्छी मिलेगी और प्रहिम संबंदों में भी अच्छी संभाव ना दिख रही है साथ साथ में आपके दापत जीवन में सुखद वातावर्ण का प्रियूब हो सकता है इस प्रकार से आपके राशी का प्रसम जो राशी का प्रादम विभाग है वो थोड़ा सा कट्प्रद है लेकिन मद्द और अंत जो हैसो राश जो सकता है का बहुत उत्तम फ आपर अभ़ प्रोब्लम और अपनी और इन थे इस थड़तल शाना अपर शंहर करें संपर की जोदिश्य घ्यानि शर्माजी से अधिचा करें हमारा यूट्यूब चैनल जोटिश घ्यानी और संपत करें हमारा कॉंटेक्ट नम्बर है 782891229 जानेवाद